अगर दोस्तों आपको भी बहुत ज़्यादा क्रिस्पी, बहुत ज़्यादा नमकीनी और टेस्टी खाना पसंद है तो प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए। आज मैं ऐसे ही कुछ बना रही हूँ। जब कोई अचानक आ जाता है तो इसे आप बना करके रख लीजिए और दो तीन से महीनों, दो तीन महीनों तक खा सकते हैं। चाय के साथ इसे परोसिए। ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी रहता है, इतनी जल्दी बन जाता है, बनाने में केवल आधा घंटा लगते हैं और इतना ज़्यादा क्रिस्पी रहता है कि आप यकीन नहीं मानोगे। जब आप घर पर बनाओगे तभी आपको यकीन होगा। केवल एक कप चावल के आटा और उड़द दाल से आज मैंने ये ढेर सारा बनाया है। इसे आप जब ठंडा हो जाए तो डिब्बा में भर करके रख लीजिए। जब इच्छा हो कुछ क्रिस्पी चटपटा खाने का तो खा लीजिए। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम उड़द दाल को, मैंने उड़द दाल को भिगो करके रख दिया था क्योंकि मेरे पास छिलके वाली दाल थी। इसका मैंने छिलका निकाल लिया, चार पाँच घंटा के लिए भिगो दिया था। अगर आपके पास धुली दाल हो तो उसे एक दो बार पानी से धो लें और उबाल लें। एक कटोरी दाल में हम दो कटोरी पानी डालेंगे और इसे जब तक पकाएंगे जब तक दाल हमारी अच्छे से गल ना जाए। दाल को हमें अच्छे से पकाना है। जब दाल हमारी पक जाएगी उसके बाद निकालेंगे और इसे चम्मच से अच्छे से मैश कर देंगे। अगर आपको दाल खड़ी सी लगे तो इसे ठंडा करके मिक्सी के जार में पीस लें। अब एक कटोरी हम चावल का आटा लेंगे, उसमें डालेंगे नमक, जीरा, एक चम्मच कलौंजी, एक चम्मच हींग डाली है। ये डलिया वाली हींग थी तो मैंने उसे अच्छे से कुचल लिया खल्ला मूसर में। एक चम्मच कसूरी मेथी, एक चम्मच सफ़ेद तिल, एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, एक चम्मच कुटी हुई काली मिर्च डालेंगे, एक चम्मच घी डाल देंगे। घी की जगह आप बटर डाल लीजिए हो अगर आपके पास। अगर इसमें से कोई और मसाले आपको पसंद हैं और मसाले ज़्यादा लग रहे हैं तो आप अलग भी कर सकते हैं, पर आप इसमें चाहे जितने मसाले डालें उतना ज़्यादा ये क्रिस्पी और टेस्टी बनता है। इसे अच्छे से मैं मिक्स कर दूंगी। उसके बाद दाल को मैश करके डाल देंगे। दाल को हम ठंडा करके ही डालेंगे, थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। अगर आप कोई और दाल से इसे बनाना चाहें तो भी बना सकते हैं, जैसे मूंग दाल से भी आप, चना दाल से, पर चावल के आटा और उड़द दाल से हमारे घर में बनाते हैं दीपावली में ये जो चकरी होती है तो उड़द दाल से ही बनाते हैं। उड़द दाल से बहुत ज़्यादा ये टेस्टी बनता है और क्रिस्पी भी बनता है। आटा को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे सॉफ्ट आटा लगाएंगे। अगर पानी डालने की ज़रूरत हो तो डाल लीजिए। ज़्यादा हमें टाइट आटा नहीं लगाना है, बिल्कुल सॉफ्ट आटा लगाना है, नहीं बनाने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है।
ये मशीन लेंगे, ये बर्तन की दुकान में ऑनलाइन आसानी से मिल जाती है। मैंने तो बर्तन वाले की दुकान से ली थी। इसमें हम अच्छे से तेल लगाएंगे। तेल लगाने के बाद इसमें एक बड़ी लोई लेंगे और उसे सिलेंडर के आकार लंबे साइज में बना लेंगे। पहले इसमें इसे मशीन में भर देंगे, उसके बाद इसका ढक्कन बंद कर देंगे। एक दिन बनाओगे आप दो से तीन महीनों तक आसानी से खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा ये क्रिस्पी होता है, पर मैंने बनाया था परसों, फिर भी ख़त्म हो गया पूरा, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्रिस्पी था। बच्चों ने तो पूरा दिन ही खाया है इसे। अब एक प्लेट लेंगे या फिर कोई भी आपके पास अगर बटर पेपर हो तो उसमें भी बना लीजिए, पर मैंने प्लेट में ही इसे बनाया है तेल लगा करके। पहले हम पूरे बना करके चकली रख लेंगे, क्योंकि जब इसे तलो तो टाइम नहीं मिलता है, इसलिए बीच में, इसलिए हम पहले हम पूरी बना करके रख लेंगे, उसके बाद तलेंगे। कोई भी अगर छन्नी लगा लें, जैसा आपको पसंद हो वैसी छन्नी लगा लें। इस साइड में हम इसे थोड़ा सा चिपका देंगे, नहीं ये तलते समय खुल जाता है। बनाना बहुत आसान है, बहुत आसानी से निकल आता है। आटा भर आप सॉफ्ट लगाना तो बहुत जल्दी बन जाएगा, बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। वैसे हम सारे बना कर के पहले रख लेंगे। तेल गरम कर लेंगे। तेल को अच्छे से गरम करना है, जितना ज़्यादा तेल गरम होगा उतना ज़्यादा ये जो है क्रिस्पी बनेगा और बहुत जल्दी सिक जाएगा, क्योंकि गैस को स्लो करके अगर आप तलोगे तो ये टूटने का भी डर रहता है। तेल ज़्यादा सोखता है, इसलिए गैस को तेज़ करके अच्छे से तलें क्रिस्पी और गोल्डन होने तक। जब एक साइड अच्छे से सिक जाए उसके बाद इसे पलटें और दूसरी साइड अच्छे से तलें। जल्दी जल्दी नहीं पलटे, नहीं ये टूट भी जाता है, क्योंकि तेल ज़्यादा गर्म था इसलिए मैंने ऐसे ही डाल दिया तो टूट गया था। और मैंने तो इसे सरसों के तेल में ही तला है। अगर आप कोई और भी तेल खाते हैं तो उसमें तल लीजिए।
पूरा नाश्ता मेरा बन करके बिल्कुल तैयार है परोसने के लिए। देखो मैंने एक प्लेट बना लिया, कितना अच्छा देखने में लग रहा है तो खाने में कितना ज़्यादा अच्छा होगा। ये नाश्ता जितना ज़्यादा ठंडा हो उतना ज़्यादा क्रिस्पी होगा। इसे एक बार तो आप भी ज़रूर ट्राई करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। अगर अभी तक मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। और अगर अभी तक आपने ये चावल के आटा और उड़द दाल की चकली नहीं बनाई तो प्लीज़ ज़रूर बनाना इस दीपावली में। आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगी।